कोरोना संकट के चलते पिछले दो महीने से लगे लॉकडाउन का इकोनॉमी पर बहुत बुरा असर पड़ा है। इस वजह से राजस्व का बहुत नुकसान हुआ है, साथ ही सरकार का खर्च भी बढ़ा है। इसको देखते हुए सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए सभी नई योजनाओं पर रोक लगा दी है। दरअसल केंद्र सरकार ने नई योजनाओं की शुरुआत पर रोक लगा दी है। वित्त मंत्रालय ने विभिन्न मंत्रालयों और विभागों द्वारा अगले नौ महीनों या मार्च दो हज़ार इक्कीस तक स्वीकृत नई योजनाओं की शुरुआत को रोक दिया है। वित्त मंत्रालय ने वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए किसी नई योजना की शुरुआत पर रोक लगा दी है। ये रोक उन योजनाओं पर है जो स्वीकृत या मूल्यांकन श्रेणी में है। हालांकि इस रोक का असर आत्मनिर्भर भारत और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजनाओं पर नहीं होगा। सरकार की ओर से जारी आदेश में साफ तौर पर कहा गया है कि विभिन्न मंत्रालय नई परियोजना की शुरुआत न करें। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना या आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत घोषित योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करें। वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग की ओर से चार जून को जारी आदेश में कहा गया कि कोरोना महामारी के मद्देनजर सार्वजनिक वित्तीय संसाधनों पर अभूतपूर्व मांग है और बदलती प्राथमिकताओं के साथ संसाधनों का विवेकपूर्ण तरीके से उपयोग करने की आवश्यकता है। स्थायी वित्त समिति प्रस्तावों पाँच सौ करोड़ के ऊपर से जो योजना है सहित वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में पहले से ही स्वीकृत या अनुमोदित नई योजनाओं की शुरुआत एक वर्ष तक निलंबित रहेगी। वित्तीय संकट से जूझने की वजह से सरकार कर्ज भी ज्यादा ले रही है। बीते दिनों सरकार ने ऐलान किया था कि वो चालू वित्त वर्ष के लिए अपने बाजार से कर्ज लेने का अनुमान चार दशमलव दो लाख करोड़ रुपए से बढ़ाकर बारह लाख करोड़ रुपए करेगी। वित्त मंत्रालय ने कहा था कि वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में अनुमानित कर्ज सात दशमलव अस्सी लाख करोड़ रुपए के स्थान पर बारह लाख करोड़ रुपए होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.